इस विडियो एड्टिंग के लिए तो बात करते हैं सीधा मैं समय खरब नहीं करूगा सीधा बात करते हैं आप normally easily कर सकोगे प्लस अगर आपको office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए best deal होने वाली अगर आपने offline काम करना है जा classes बरा लगानी है अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाले है प्लस अगर आपने as a creator काम करना as a developer का reason को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हो कि इनकी build quality प्लस इसका design वह बहुत ज्यादा इसको suit करता है प्लस MI brand है प्लस अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको keyboard पे ज्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है वि वीडियो एक्टिंग करना या creator काम करना या developer काम करना प्लस अगर आप gaming करना जाते हो आप कर सकते हो because आपको graphic card की बात करूँ आपको mx350 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते i5 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification ब storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है बस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते ग्राफिक card की बात करूँ आपको nvidia mx350 2GB देखने को मिल जाता है operating system की बात करूँ आपको 10 hours का battery backup provide कर देता है price की बात करूँ आपको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है तो यह main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपक नहीं मतलों सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको को काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की मैंने रखा Acer Inspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपको प्लेट 50,000 से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है 45,000 के बचल में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification में मैं आपको बताते हैं तो हम स्पैसिफिकेशन की तो य SSD देखने को मिल जाती है SSD के benefit की अगर मैं बात करूं तो बैए SSD का benefit ये होता है अगर आप टाटाव गराज जल्दी transfer करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो ना तो उसको य speed है G4 MX 350 देखने को मिलेगा उप्रेडी सेस्नों की बातों को विंटो 10 मिल जाती है battery life की बात करूं आपको 8 hours का battery life provide कर देता है price की बातों को 45 तो लेके 51,000 के budget में Acer Aspire 5 ये specification के साथ देखने को मिल जाएगा तो ये main specification में आपको बता दिये Acer Aspire 5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है आपको 45,000 के budget से लेके 50,000 के budget तक ये laptop देखने को मिल जाते है तो अगर आपने office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर programming करने है coding करने है को heavy software यूज़ करना ह जाते हो या gaming करना जाते हो आप इस पे कर सकते हो आपको 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर जकते हो 16GB तक अगर आपने video editing करने है तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हो जा मैं रुजे instagram पर मैं से कर सकते है यार मैंने link वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number 2 की तो अभी बात करते है number 2 की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number 2 and number 1 को दोनों को मैंने combine कर दिया because दोनों ही laptop जो वो Acer की आ चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए का अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है video editing करना है आपके लिए best होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं कल तो ब बता दिया अगर आपको office पर के लिए चाहिए मैंने आपको भी बता दिया अभी बात करते हैं दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं तो यह display की बातों को 15.16 full HD display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगराव भी नहीं कह सकता है इतना इसक देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता उप्रेणी देखने को मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिलेगा बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का battery back up provide कर देता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 50,000 से लेके 54,000 के SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाती है अपको 6 hours का battery back up provide कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के budget में इस से नीट्रोफार देखने को मिल जाएगा तो यहार मेंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको laptop बत 5000,000 से अपर चला जाता है तो यह अगर आप extra पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूं आपके लिए यह दोनों laptop बहुत तगड़े होने वाले अगर आप extra थोड़ा सा भी पी कर सकते हो तो आप एस से नीट्रोफाइब के और जा सकते हो अगर आपको gaming design नहीं चाहिए त आपके लिए perfect deal हो जकता है अगर मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है तो आपके लिए best deal हो सकता है इस price range में Acer बहुत तगड़े है भी अगर आपका budget 30,000 होता है तो मैं आपको Lenovo laptop के और जाने को कहा था विकर उतने price range में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है इस price range में Acer laptop बहुत ज्यादा तगड़े है तो यार अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर आप कोई भी हैवी software यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ते हो आफिस पर के लिए चाहिए programming करने है recording करने है जगर आपने as a creator काम करना as a developer काम करना जब कोई भी loaded फाइल पर काम करना आप सभी के लिए जो मैंने आपको laptop बता है वो बहुत अगड़े होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मेरी पेच्छे लगी यार वीडियो को अगर वीडियो कि लाइल तो जाती है खतम अगर जाती है खतम अगरा आपको मेरी वीडियो को लाइल करना आपको मेरी वीडियो यहीं उढ इज